Welcome to the GK objective biology channel. तो भाई देखो, आईपी यूनिवर्सिटी का जो 85% का कोटा है, मतलब दो मेडिकल कॉलेज, एक तो आपका बाबा साहेब अंबेडकर मेडिकल कॉलेज रोहिणी वाला और एक आपका हिंदू राव, इन दोनों कॉलेज की जो 85%, तो ये नया नोटिफिकेशन आया है। एडमिशंस 2021-22 में जाओगे, नोटिसेस सर्कुलर पे क्लिक करेंगे, ठीक है भाई। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो 3/12/2021 को ये वाला notification, urgent notification regarding online registration, submission of counselling participation fees followed by online verification of document, इस पे हमें क्लिक कर देना है। तो ये नया नोटिफिकेशन हमारे पास आ गया है, ठीक है भाई। तो नया नोटिफिकेशन हमारे पास है, इसको मैं जूम कर देता हूँ, ये देखो। अब इसमें ये है कि कंफ्यूजन कि भाई जो जिन बच्चों ने आईपी का फॉर्म पहले निकला था और बहुत पहले आईपी का फॉर्म निकल जाता, तो उन्होंने जिन्होंने नहीं भरा है फॉर्म, क्या उनके लिए अलाउड होगा या नहीं होगा, या जिन्होंने फॉर्म भरा है सिर्फ वही काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये 6 दिसंबर को एक डिटेल्ड में नोटिफिकेशन आने वाला है, वहां से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। वैसे तो आईपी फॉर्म पहले भरवा लेता है, तो इसके अंदर जो काउंसलिंग की प्रोसीजर है, दो मेडिकल कॉलेज, एक तो बाबा साहेब अंबेडकर मेडिकल कॉलेज और एक आपका हिंदू राव, इनके जो 85% सीट्स हैं उसकी काउंसलिंग आईपी यूनिवर्सिटी करेगा। बाकी जो आईपी के अंदर और भी कॉलेज हैं, एक आपका ACMS की भी करेगा, army college of medical science, वो भी इसके अंदर आता है। Vardhman Mahavir medical college and Atal Bihari Vajpayee institute of medical science जो कि डॉक्टर आरएमएल, ये क्या है, दोनों मेडिकल कॉलेज जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट फंडेड है, इनकी काउंसलिंग एमसीसी कराएगा, मेडिकल काउंसलिंग कमेटी, लेकिन कोटा आईपी ही लगेगा, लेकिन अलॉटमेंट उसके थ्रू होगी। बाकी जो तीन मेडिकल कॉलेज हैं, हिंदू राव, बाबा साहेब अंबेडकर और एक आपका ACMS, वो आईपी के 85% कोटा के थ्रू अलॉट होंगे। तो इसका डिटेल्ड प्रोसीजर कल यानी 6 दिसंबर को आएगा, तो उसमें ये बात क्लियर होगी कि नए बच्चों के लिए अलाउड है जिन्होंने नहीं किया पहले। तो ये सब चीज़ें कल क्लियर हो जाने वाली है। तो आईपी का जो काउंसलिंग का नोटिफिकेशन है वो वेबसाइट पे आ चुका है।